आप सभी को मेरा सुप्रभात। मेरा नाम Archana khare है, मैं आपकी Hindi शिक्षिका हूँ। आज मैं आपको Hindi का पाठ तीन, shivaji ka shmadan, ये एक नाटक है, इस नाटक के बारे में बताएँगे। तो इस नाटक में shivaji ने एक छोटे से बालक जो कि दस वर्ष का था, मालव जी, उसको किस तरीके से क्षमादान किया, तो देखिए इस नाटक में shivaji अपने कमरे में सो रहे थे। उनके कमरे की दीवार पर भवानी का चित्र टंगा हुआ था। मालव जी जो कि दस वर्ष का बालक था, वीर बालक था, वो अपने हाथ में तलवार लेकर उनके कमरे में आता है और उनको मारने की कोशिश करता है। जैसे ही वो हाथ उठाता है वैसे ही तानाजी जो उनके सेनापति रहते हैं shivaji के, वो उसका हाथ पकड़ लेते हैं। आहट पाकर shivaji भी उठ जाते हैं और आश्चर्य और क्रोध के भाव से उसको देखते हैं। shivaji, क्या बात है तानाजी? तानाजी बताते हैं कि ये बालक आपके आ, मतलब आपको मारना चाहता है। तब shivaji कहते हैं तुम कौन हो बालक? मालव जी बोलते हैं मेरा नाम मालव है। shivaji तुम मेरी हत्या क्यों करना चाहते हो? तो मालव जी कहते हैं मैं आपकी हत्या दो कारणों से करना चाहता हूँ, किन्हीं कारणों से करना चाहता हूँ। तो उन्होंने पूछा कि क्या कारण है? तो उसने बताया कि जब मुगलों से लड़ते हुए मेरे पिताजी वीरगति को प्राप्त हो गए थे, तो उनके प्राप्त होने के बाद माँ और मैं केवल दो ही लोग थे। इन दो वर्षों में हमने बहुत ही कष्ट कैसे काटे हैं, बहुत ही कष्ट सहे हैं उसमें। तो वो जो रहते shivaji रहते हैं तो वो ये कहते हैं कि तुमने इतना तुम्हें इतना कष्ट था तो तुम्हें मेरे पास आना चाहिए था। मालव जी बोलते मैं मराठा केसरी हूँ, आपके मुख से ये शब्द शोभा नहीं देते। जिस सिपाही ने आपकी गौरव वृद्धि के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी, अपने प्राणों को त्याग दिया, आप उनके बाल बच्चों की देखभाल करना क्या आपका कर्तव्य नहीं था? ये छोटा सा बच्चा दस वर्ष का जो बालक था मालव, वो उनसे बोला shivaji से कि जिन्होंने अपने देश के लिए अपना जीवन निछावर कर दिया, तो क्या उनके परिवार या उनके बच्चों की देखरेख करना आपका कर्तव्य नहीं था? shivaji बड़े गंभीर स्वर में मतलब हो जाते हैं और गंभीर स्वर से बोलते हैं कर्तव्य तो भली प्रकार मैं जानता हूँ, किंतु मालव जी तुम यह नहीं जानते कि इस अपराध के लिए तुम्हें क्या दंड मिलेगा। मालव जी बोला क्या दंड मिलेगा? बड़े मतलब निडर होकर बोला कि मृत्युदंड, मुझे पता है कि मुझे मृत्युदंड मिलेगा जो मैंने अपराध किया है। shivaji बोलते हैं कि इस दुष्ट भ्रष्ट बालक को अभी जेल खाने में बंद कर दो, कल प्रातः इसको मृत्युदंड दिया जाएगा। मगर उसकी वीरता से वो बहुत प्रसन्न थे, मगर सिर्फ दिखावटी उसको सजा देने के लिए उसको बोला कि तुम्हें कल मृत्युदंड दिया जाएगा। मालव जी जेल या मृत्युदंड से मैं नहीं डरता, किंतु आपको एक विनम्र, आपसे एक विनम्र प्रार्थना है। तो shivaji बोलते हैं क्या प्रार्थना है? तो वो मालव जी जो होते हैं वो ये बोलते हैं कि मृत्युदंड पाने से पहले एक बार मैं अपनी माँ के दर्शन करना चाहता हूँ। shivaji बोलते हैं तुम कोई चाल तो नहीं चल रहे? मालव जी बोले मैं मराठा हूँ और मराठा मृत्यु के बचने से कभी नहीं, बचने से के लिए कभी झूठ नहीं बोलेगा। मुझ पर विश्वास रखिए, अगर आपको विश्वास ना हो तो मेरे साथ कोई सिपाही भेज दीजिए। वो जाते हैं, शिवा shivaji अच्छा जाओ। shivaji से वो आ, मतलब आदेश से वो वहाँ जाते हैं अपनी माँ के पास, वीरता और साहस कूट कूट कर उसमें भरा हुआ था। वो बड़े जोश से अपने देश के लिए समर्पित था। वाणी में अभिभूत है। तानाजी, महाराज आप सत्य कहते हैं, मैं तो इसकी वीरता और साहस पर चकित हूँ। शिवाजी बोले, इसे हम मृत्युदंड देकर अपनी सेना में भर्ती कर लेना चाहते हैं। इसे मृत्युदंड ना देकर इसे अपनी सेना में भर्ती करना चाहते हैं, क्योंकि इसके अंदर मातृभूमि की सेवा में कोई कसर नहीं है। इसके अंदर मातृभूमि के प्रति जो भाव है वो बहुत कूट कूट कर भरे हुए हैं। तानाजी, घातक के साथ इतनी दया, धन्य है आप, क्योंकि वो दयालु भी थे शिवाजी। उनमें उदारता और दयालुता दोनों भरी हुई थी। शिवाजी, तानाजी आज तुमने मेरी जान बचाई, इसलिए मैं तुम्हारा आभारी हूँ। तानाजी बोलते हैं, महाराज यह आप क्या कहते हैं, मैं आपका दास हूँ, स्वामी की रक्षा करना दास का कर्तव्य होता है, इससे आभारी होने की कोई बात नहीं। शिवाजी बोलते हैं, तानाजी तुम धन्य हो, तुम्हारे जैसे सेना नायक पाकर मैं गर्व से गर्व गर्व से मतलब फूला नहीं समा रहा हूँ। अच्छा थोड़ी देर विश्राम कर लेते हैं। तानाजी विश्राम करने चले जाते हैं। तभी शिवाजी जो है न जाने मेरे हृदय में उस बालक के प्रति क्यों मतलब अगाध प्रेम उमड़ रहा है, मतलब उस बच्चे की जो बातें हैं उसको सुनकर मुझे उसके प्रति बहुत प्रेम आ रहा है। तभी वो तानाजी क्या करते हैं, महाराज यह तो आप की उदारता है। क्यों? क्योंकि उनमें उदारता और वीरता और कहना चाहिए सहनशीलता सभी चीज़ें थी उनमें, शिवाजी में। फिर शिवाजी, यह मेरी उदारता नहीं बल्कि उसकी वीरता और साहस का परिणाम है। इसमें छोटी, इतनी छोटी अवस्था में इतना साहस, जिस शिवाजी के नाम से मुगल कांपती है उसके सामने एक बालक का इतना साहस, इतना मतलब साहसपूर्ण बात करना मुझे बहुत अच्छा लगा। तभी दरबान आता है, महाराज माधव जी नाम का एक बालक आपसे मिलना चाहता है। शिवाजी बोलते हैं, बुलाओ। फिर माधव जी, महाराज आपका अपराधी मृत्युदंड के लिए प्रस्तुत है। शिवाजी, वीर पुत्र तुम इतनी जल्दी कैसे आ गए? माधव जी ने कहा कि मैं आ, मेरी माँ मेरी प्रतीक्षा कर रही थी, जैसे ही मैं घर गया तो मेरी माँ ने मुझे छाती से लगा लिया। उस समय मैंने सोचा कि अगर मैं माँ को पूरा अपनी जो भेद है कि मुझे मृत्युदंड दिया जाएगा, जेल में डाला जाएगा, अगर मैं ये सारी चीज़ें माँ को बता देता तो शायद माँ मुझे नहीं आने देती और मैं अपना वचन का पालन कर, नहीं कर सकता, इसलिए मैंने माँ से कुछ भी नहीं कहा और माँ से मिलकर मैं वापस आ गया हूँ। मगर मेरी एक प्रार्थना और है आपसे। तो वो बोलते हैं कि बताइए, बताओ कौन सी प्रार्थना है। उसका कहने का मतलब होता है मेरी माँ की देखभाल का समस्त भार आप अपने ऊपर ले लीजिएगा। जब दोबारा उसने मतलब मृत्युदंड की बात सुनी तो उसने बोला कि आपके से एक प्रार्थना मेरी और है कि जब आ, मुझे मृत्युदंड दिया जाए तो मेरी माँ की देखभाल आप अपने ऊपर ले लीजिए। तो शिवाजी बोलते हैं, वीर पुत्र, तुम सचमुच क्षत्रिय हो। तुम्हारे जैसे पुत्रों पर ही भारत माता गर्व करती है। शिवाजी वीरों का आदर करता है, उन्हें की हत्या नहीं करता, उन्हें मृत्युदंड नहीं देता। मैं तो तुम्हारी परीक्षा केवल ले रहा था तो तुम्हें मृत्युदंड नहीं दिया जाएगा, बल्कि मैं तुम्हें अपनी सेना में शामिल करना चाहता हूँ। मालव जी आप धन्य हैं महाराज, आप जैसे नरेशों से ही भारत का उद्धार होगा। शिवाजी फिर उसको मतलब बोलते हैं, वीरपुत्र, जिस प्रकार तुम अपनी आ, माता के दुख से दुखी होकर व्याकुल हो रहे हो, उसी प्रकार मैं भी दुखी हूँ। रात भर चिंता में रहता हूँ कि किस प्रकार से अपनी भारत माँ का दुख दूर करूँ। मैं आशा करता हूँ कि तुम इस कार्य में मेरी सहायता करोगे। मालव जी बोलते हैं, शरीर आपका है, आपने मुझे जीवन दान दिया है, एक ना एक दिन मरना ही है, तो क्यों ना मैं अपने जीवन का मोह छोड़कर मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं शरीर में जान है तब तक भारत माँ की सेवा से मैं पीछे नहीं हटूँगा। शिवाजी, वीर पुत्र, हमें तुमसे यही आशा है, आज से तुम हमारी सेना के सिपाही हो, हमें तुम्हारे जैसे वीरों की ही ज़रूरत है। मतलब अगर हर व्यक्ति अपने कर्तव्य का समझ जाए, अपने भारत माता या अपने माँ के प्रति अपने कर्तव्य को, अपने मतलब कहना चाहिए उनके प्रति निष्ठा, कर्तव्य आदि के जो भावनाएँ हैं वो अगर मन में आ जाती हैं, उनके बारे में अगर वो सोच लेते हैं, दृढ़ निश्चय कर लेते हैं, प्रतिज्ञा कर लेते हैं, तो हर व्यक्ति अगर ये ऐसा सोचे तो आज हमारी भारत माता को किसी भी तरीके का कोई कष्ट नहीं होगा। उसकी ये सारी बातों को सुनकर शिवाजी ने उसको बहादुरी का उसकी तारीफ़ की, उसकी बहादुरी की और अपने सेना में सिपाही के रूप में उसको अपने यहाँ मतलब नौकरी में उसको रख लिया। तो ये थी दस वर्ष के मालव जी और शिवाजी के बीच की ना, बीच का नाटक जो आपको मैंने अभी बताया। तो इस पाठ को आप बहुत अच्छे से पढ़िएगा। धन्यवाद।